नमस्कार साथियों आपका हमारे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है तुला रास है आपकी तो ये वीडियो आपके लिए बहुत महत्पूर है तुला रास वालों के लिए अगस्त दो हजार को चोबिस कैसा रहेगा आज इस वीडियो में बताएंगे तो सबसे पहले तो नि साथियों तुला रास का शौमी शुक्र है और शुक्र जो है जीवन में धन देता है शुक ग्रह की इस्थित क्या है सबसे पहले उसकी बात कर लें कौन-कौन से ग्रह अपना रास परवरतन करने जा रहे हैं जो आपके लिए लाब दायक रहेंगे या हानिकारक दोनों बाते इसी वीडियो में बताएंगे साथियों 16 अगस्त को रवी सिंग रास यानि कि श्वेम की रास में प्रिवेस करेंगे और रवी जब सिंग रास में प्रिवेस करेंगे तो आपके लाब भाव में बिचरन करेंगे गोचर करेंगे बैठेंगे क्या लाब देंगे इसी वीडियो में बताएंगे वहीं 22 अगस्त को बुद्ध जो है वक्री हो जाएंगे और बुद्ध वक्री जब होंगे तो आपके दसम भाव में गोचर करेंगे 24 अगस्त को शुक्र कन्यारास में आ जाएंगे कन्यारास में शुक्र ब्यभाव में बैठेंगे यानि की बारमें भाव में क्या लाब देंगे क्या हानी देंगे चुकि लगनेस हैं इस्तितियां क्या आपके पक्ष में बनेंगी आपके ग्राश्य स्वामी की वहीं 26 अगस्त को मंगल मिथुन रास में प्रवेश करेंगे और भागिस्थान पर आपके बैठेंगे मंगल आपको क्या लाब देने वाले हैं यह भी इसी वीडियो में बताएंगे तो साथियों तुल्या रास के जो भी जातक हैं ध्यान से सुने यह महिना आपके लिए बहुत ही सुब जान बहुत अच्छा जाने वाला है भाग का आपको पूरा पूरा साथ मिलेगा रुके हुए जो भी आपके कारी हैं वो पूर होगे नौकरी में लाब होगा वहीं पदो उन्नत के भी आपके यानि प्रमोशन के भी चैंसेज हैं भूमी भवन वाहन आदि का भी योग आपके ल पूसाय है तो थोड़ा सा सावधानी रखने की आपको अवर्शक्ता होगी अगस्त माह में वहीं परिवार में खुशाली रहेगी परिवार में आनंद और उस्तों का वातावरां अगस्त माह में बना रहेगा गिरहों की इस्तितियां आपके अनकूल है इसलिए स्वभाविक है कि जब गिरहों की इस्तितियां अनकूल होती है तो हमें उसके सुब फल ही प्राप्त होते हैं तो कहने कातात पर अगस्त का महिना आपके लिए बहुत सुभ है तुलारास के जात को कुछ भी नया करना चाहेते हैं जरूर करें सफलता प्राप्त होगी एक छोटा सा उपाय बताते हैं जीवन में सफलता प्राप्त करने के लिए पूरुस है तो छै मुखी रुद्राक्ष धारन करें इस्त्रिया है तो ओपल अपनी अनामिका उंगली में धारन करें और ध्यान रहें अपनी कुल देवी ग्राम देवी सरस्वती दुर्गा काली जिस पर भी आपकी संद्दा है जरूर देवी पूजन शुक्रवार के दिन करें और एक मुठ्थी तांदुल यानी क चावल अपनी मुठ्थी में लेकर शुक्रवार के दिन अपने सिर्थ से बिना गिने हुए उतार कर अपने घर के बाएर छोड़ें तरक्की प्राप्त करेंगे और सावधानी समझें या उपाय समझें नहाने के पानी में तीन चुटकी हल्दी डालकर इस्नान जरूर करें सुफ़लों की प्राप्ति होगी बहुत बहुत आभार बहुत बहुत धन्यवाद इश्वार आपको हमेशा सुखी रखे संपन रखे और स्वस्त रखे